पंदर दिसंबर 2019 का वो दिन जब नागरिक्ता संसोधन कानून के बिरोध में जामिया के छात्रों की उग्र भीडे सड़कों पर आ गई और जमकर कानून की धज्या उड़ाई 16 दिसंबर 2019 को वो तारिक जब घटना के 24 गंटे बाद कॉंग्रेस महास सचीव प्रियंका गांधी जामिया के छात्रों पर पुलिसिया कारवाई के खिलाब इंडिया गेट पर धरने परवैठ ही करीब दो घटे तक इंडिया गेट पर मौजूद रही प्रियंका गांधी ने देश की सरकार पर तमाम तरह के गंभीर आरोप लगाते हुए कहा कि देश का वातावरण खराब है पुलिस विश्व विद्याले में घुसकर चात्रों को पीट रही है सरकार संबिधान से छेड़ छाड़ कर रही है हम संबिधान के लिए लड़ेंगे चात्रों के साथ हुई मार पीट को देश की आत्मा पर हमला बताने वाली प्रियंका गांधी ने इस बात को बल दिया कि हमें एक जूट होकर सरकार के खिलाब आगे आना होगा बात जामिया प्रदर्शन कारियों के समर्थन में आने वाली प्रियंका गांधी और दो घंटे तक चले उनकी धरने की हुई है तो बता दें कि प्रियंका गांधी के साथ धरने पर पुर्वर अच्छा मंतरी एके एंटनी पी एल पुनिया आहमद पतेल और अंबिका सोनी भी कभी इनी आरोपों के कारण इने राहुल गांधी के मंच से हटा दिया गया था एक फॉर्मेल्टी के तहस प्रियंका गांधी का आना थोड़ी देर बैठना केंदर सरकार पर आरोप लगाना और तोष्टी करण की राजनिती को अंजाम देते हुए चले जाना कहानी यहां खत्म नहीं हुई है बलकि कहाने के शुरुवात ही यहीं से हुई है चाहे जामिया हो या फिर लखनओ अलीगर मव बंगाल असम आंदोलन कहीं भी हुआ हो या फिर हो रहा हो अगर इसका अउलोकन किया जाये तो तमाम दिल्चस्प बाते हैं जो सामने आ रही है और मिल रह पता है और नहीं के बारे में साफ है कि देश भर में आंदोलन के नाम पर उग्र टांड़ों कर रही भीण के एजेंडे में एक बिखराव है एक भटकाव है यानि केरल में सी एक बिरोद कर रहे लोगों का एजेंडा कुछ और है जबकि जामिया और एम्यू में दिशाहीन है साथे इसमें नेत्रितों का अभाव तो है ही लोग ये तक नहीं समझ पा रहे हैं कि आखिर जो बाते हो रही है वो किसके बारे में हैं असल में मुद्दा क्या है ज्यान है कि CAA और NRC के बिरोद में दिल्ली से लेकर दक्षिर तक पूरा उप्तर पुर्व जल रहा है विरोद के नाम पर अंदोलन की आठ में कूद कर लोग अपने राजितिक स्वार्थ पूरे कर रहे हैं और एक भ्रम की इस्तिती बने हुई है बात कॉंग्रेस और प्रियंका गांधी के जामिया च्छात्रों को प्रदर्शन देने से सुरू हुई है ऐसे में हमारे लिए ये बताना बहुत जरूरी है कि आज कॉंग्रेस की नीतियां और रवया देश की जनता से चुपा नहीं है चाहे 2014 का चुनाओ रहा हो या फिर 2019 का चुनाओ जो इस देश ने कॉंग्रेस के साथ किया शायद ही आज पार्टी इस गम से उभर पाई है ऐसे में अब प्र प्रियंका गांधी को हम यही बताना चाहेंगे मुस्लिम तुष्टी करण के नाम पर कॉंग्रेस आज भले ही मैदान में हो लेकिन आने वाले वक्त में उसका ये समखन उसके जले की हड़ी भी बनने वाला है हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि देश में एक बड़ा करसी को लेकर देश की सरकार के साथ कंदे से कंदा मिलाकर खड़ा है साथी इस वर्ग ने विरोध के नाम पर पूरे देश में चल रही इन हिंसक नतिविदियों पर पैनी नजर बना रखी है वो उसे चुप-चाप देख रहा है जाहिर सी बात है आज जो भी देश में चल रहा है जिस तरफ विरोध के नाम पर सरकारी संपत्री को नुक्षान पहुचाया जा रहा है यह किसी को भी पसंद नहीं आ रहा अब अगर प्रियंका कॉंग्रेस या फिर राहुल गांधी इस वर्ग के लिए सामने आये हैं तो कुछ कहने और बताने की जरूरत नहीं है अ अब आते हैं CAA और NRC पर मचेश सियासी गतिरोध के बाद भाजपा पर आज कोई अगर ये कहे कि इस विरोध प्रदर्शनों से भाजपा डर गई है या फिर इससे वो बैट फूट पर आ गई है तो ये समझने वालों की बड़ी भूल है सही मायनों में अगर इन विरोध प्रदर्शनों से सबसे ज़्यादा फाइदा किसी को मिल रहा है तो वो भाजपा के अलावा कोई और नहीं है कह सकते हैं कि विरोध के नाम पर पूरे देश में उत्पात मचाए लोगों ने वही कर दिया जो भाजपा चाह रही थी कोई बड़ी बात नहीं है कि आने वाले वक्त में सिर्थ यही मुंता बीजेपी के लिए वोट की सवगात लेकर आए और उसके बाद कॉंग्रेस उस मुकाम पर पहुंच जाए जहां से वापस आने में कॉंग्रेस या यू कहें कि या यू कहें कि प्रियंका और राहुल को कई दशक लग जाएं